मेरे YouTube channel Astro Naresh पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार और सबसे पहले उन दर्शकों का शुक्रिया जिन्होंने पेज को सब्सक्राइब किया है, पेज के वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं। आज बात करेंगे 2023 के पहले ग्रहण की। ये ग्रहण लगेगा सूर्यदेव को और तिथि है 20 अप्रैल। 20 अप्रैल के दिन भारतीय समय के अनुसार सुबह सात बजकर पाँच मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक सूर्य ग्रहण की अवस्था में रहेंगे। हालांकि ये ग्रहण भारत में नज़र नहीं आएगा और ये ऑस्ट्रेलिया वगैरह दूसरे कंट्रीज़ में ही नज़र आएगा। ऑस्ट्रेलिया में तो खैर फुल एक्लिप्स नज़र आएगा, चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य को ढक लेंगे और इसका असर भारत में नहीं नज़र आएगा और सूतक जो है वो भी नहीं लगेगा, लेकिन इसका असर kundli पर ज़रूर नज़र आएगा। kundli पर इसलिए क्योंकि यदि कोई बच्चा उस समय पैदा हो रहा है या उस समय किसी का जन्म हो रहा है, कोई महिलाएं गर्भावस्था में हैं, उन्हें इसका असर जरूर जो है वो देखने को मिलेगा और kundli में भी असर जरूर नजर आएगा। आपकी kundli में जो सूर्य की स्थिति है या जो भाव सूर्य के द्वारा जो है वो ऑन्ड है, यानी कि जिस भाव के सूर्य मालिक हैं, जहां पर ग्रहण लग रहा है वो बताएंगे 12 राशियों के मुताबिक। कुछ वीडियोस में आप देख सकते हैं कि सूर्य ग्रहण को शुभ भी बता दिया जाता है। सूर्य ग्रहण कभी शुभ नहीं होता। हालांकि ये वीडियो डराने के लिए नहीं है, एक बात समझिएगा, ये वीडियो सिर्फ ये बताने के लिए है कि आपको लाइफ के कौन से एस्पेक्ट में सावधान रहना है। यानी कि सूर्य आपकी kundli में जिस भाव के मालिक है, जहां पर आपकी kundli में ग्रहण लग रहा है, उन्हीं दो भावों को लेकर थोड़ा सा सतर्कता बरतने की जरूरत पड़ेगी, यानी कि सावधान रहने की जरूरत पड़ेगी, अदरवाइज इससे डरने की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ी गनीमत की बात यह है कि जब सूर्य को ग्रहण लग रहा है उस समय शनि वक्र अवस्था में नहीं है। यदि शनि वक्र अवस्था में हो और सूर्य को ग्रहण लग जाए तो बड़ी नेचुरल कैलेमिटी की आशंका होती है। जितनी भी बड़ी सुनामी आती है या बड़े जो है वो अर्थक्वेक आते हैं, उस दौरान नॉर्मली देखा जाता है कि शनि वक्र अवस्था में होते हैं और सूर्य को ग्रहण लग जाता है और ये ग्रहण का प्रभाव 45 दिन तक रहता है, इसलिए कम से कम 45 दिन तक ये सावधानी जरूर रखनी चाहिए। अब बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के जातकों के लिए सूर्य ग्रहण जो लग रहा है वो चौथे भाव में लग रहा है। चौथा भाव सुख स्थान होता है, यानी कि आपने यदि कोई प्रॉपर्टी खरीदनी है, कोई गाड़ी खरीदनी है, कोई कार खरीदनी है, तो यहाँ पर यह कार्यक्रम आपको टाल देना चाहिए। यदि आप नहीं टालेंगे तो हो सकता है कि वहाँ पर कोई ना कोई व्यवधान आपको देखने को मिल जाए। चौथा भाव माँ का भाव होता है, वहाँ पर माँ की हेल्थ को लेकर इशू हो सकता है, ये चीज़ थोड़ी सी ध्यान में रखनी पड़ेगी। चौथे भाव से ही जो है वो आपका लाइफ का सारा सुख आता है। सूर्य आपकी kundli में अष्टम भाव के स्वामी बनते हैं। जब मकर राशि मकर राशि की हम बात करेंगे तो सूर्य अष्टम भाव के स्वामी बन जाएंगे, सिंह राशि वहां पर अष्टम भाव में आएगी। तो अष्टम भाव के स्वामी का ग्रहण में चले जाना और चौथे भाव में ग्रहण लग जाना, ये अच्छी स्थिति नहीं है।
अष्टम भाव से संबंधित सिग्निफिकेंस भी प्रभावित होंगे, तो गाड़ी थोड़ा सा धीमे चलानी चाहिए और यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको थोड़ा सा शारीरिक तौर पर अपने आप को फिट रखने के लिए यदि दवाई दवा आप कोई ले रहे हैं तो उसको रूटीन में लीजिए, यहाँ पर लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। ये सावधानी मकर राशि के जातकों को ज़रूर रखनी चाहिए ग्रहण के लिए।